जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, 8 अप्रैल यानी कि कल साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, जिसका कि सूतक काल बस कुछ ही पलों में शुरू हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कल लगने वाले सूर्य ग्रहण का सही समय क्या होगा एवं सूतक का सही समय क्या होगा, सूतक कितने बजे से लग जाएगा, क्योंकि सूर्य ग्रहण के 12 घंटे पहले ही सूतक लग जाता है। तो सटीक जानकारी आज इस वीडियो में हम आप लोग को देंगे। साथ ही साथ हम बताएंगे कि यह सूर्य ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा, किन किन देशों में दिखाई देगा, क्या यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई देगा, पूर्ण जानकारी देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और अगर Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। दोस्तों, कल यानी 8 अप्रैल को सोमवती अमावस्या है और इस दिन साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। यह सूर्य ग्रहण मीन राशि एवं रेवती नक्षत्र में लगने जा रहा है। बात करें इसके सही समय की तो यह सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल की रात नौ बजकर बारह मिनट पे शुरू हो जाएगा, जो कि देर रात उपरांत दो बजकर बाईस मिनट पे समाप्त होगा। बात करें इसके सूतक काल की तो सूर्य ग्रहण का सूतक काल सूर्य ग्रहण शुरू होने के ठीक 12 घंटे पहले लग जाता है और ग्रहण के साथ ही समाप्त होता है। तो 8 अप्रैल को लगने वाले सूर्य ग्रहण का सूतक काल 8 अप्रैल की सुबह नौ बजकर बारह मिनट पे लग जाएगा। इसका की समापन सूर्य ग्रहण के साथ ही दो बजकर बाईस मिनट पे होगा। बात करें यह सूर्य ग्रहण कहाँ कहाँ दिखाई देगा तो चूंकि जिस समय सूर्य ग्रहण लगा होगा उस समय भारत में रात रहेगा। रात होने की वजह से यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। तो यह सूर्य ग्रहण दिखाई कहाँ कहाँ देगा? यह सूर्य ग्रहण कनाडा, उत्तरी America, Mexico, Costa Rica, Cuba, Dominica, Jamaica, Ireland, England के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, पश्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अटलांटिक और आर्कटिक में यह ग्रहण दिखाई देगा। क्योंकि यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा इसलिए सूतक के नियम मान्य नहीं होंगे। लेकिन जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा वहां सूतक के नियम मान्य होंगे। सूतक एक अशुभ समय होता है जब मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं, घर के मंदिर में पर्दा डाल दिया जाता है, मूर्ति स्पर्श वर्जित होता है, कोई भी शुभ कार्य करने की मनाही होती है। तो भारत में रहने वाले लोगों को ये सब मानने की जरूरत नहीं है, यहाँ मंदिर के कपाट खुले रहेंगे। लेकिन जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा वहाँ मंदिर के कपाट बंद हो जाएंगे और पूजा पाठ सारे शुभ कार्यों पे रोक लग जाएगी। बात करें सूर्य ग्रहण के समय नियम और सावधानियां की, तो जिस देशों में, जिस, जिन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा वहां नियम और सावधानियां बरतनी होंगी। जो सूर्य ग्रहण का नियम होता है कि क्या करना चाहिए क्या नहीं, तो वो सारे नियम अपनाने होंगे। लेकिन भारत में रहने वाले लोगों को ये सब नियमों का पालन करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जो लोग हर तरह के ग्रहण को मानते हैं तो वो सूर्य ग्रहण के नियमों का पालन कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।